लेट्स आपोज ये हमारे पास एक कंड़क्टर है और इस कंड़क्टर के अंदर ये हमारे पास डिफ्रेंट एटम्स हैं इस कंड़क्टर के अंदर ही हमने क्या करना है हमने इसे हीट अप करना है यानि कि इसे जो है वो हीट करना है लग सपोस कि जब हम इसे हीट नहीं करते हैं उस वक्त इसके सब एटम्स की जो एनरजी है वो बिल्कुल फेम है यानि कि जितनी एनरजी इसके अंदर होगी उतनी ही इसके अंदर होगी लेकिन जैसे हम इसको हीट करें जैसे हम लोग इसको हीट करते हैं यह हम लोग यहां पर इस तरह से ले ले लेते हैं हमार बस कैंडल्स ही है और यह इसके ओपर हम लोग ने फायर लगा दी अब होता है कि जैसे हम इसको एक साइट से गरम करेंगे यानि कि एक साइट से हीट कर रहे है तो यह हीट जो है इसके यह वला एटम एब्सॉब कर लेगा जब यह वला एटम एब्सॉब करेगा तो इसकी जो एनरजी है जो इसकी हीट है इसकी अपनी एनरजी जो है वो भड़ना शुरू हो जाएगी और जैसे ही ये अपने साथ वले आटम से कॉलाइड करेगा तो दोनों आटम में चुकि एनरजी का डिफरेंस है ये वला आटम अब हीट अब हो चुका है और साथ वले आटम जो है वो भी कूल डाउन था तो दोनों में टमपरिचर का फरक आ जाता है यानि कि एक की एनरजी इतनी जादा हो गई है जैसे किसी चीज़ को एनरजी दी जाती है इसका मतलब होता है कि जब भी आप किसी चीज़ को एनरजी देते हैं तो इसका मतलब है उसकी इंटर्नल एनरजी इंक्रीज हो रही है internal energy increase हो रही है और जो internal energy है इसका मतलब यह है कि उसकी काइनेटिक energy है rotational plus vibrational plus translational और इसके लावा अगर उसकी कोई potential energy है तो वो भी किस सब energy का जो सम है यह internal energy कहलाता है जैसे ही इस atom को हम heat up करते हैं तो इसकी जो है energy भढ़ना शुरू हो जाती है और जैसी energy भढ़ने के विरसी साथ वले atom से collide करता है means इस तरह से कि इसे आप यूं समझ लीजिए जैसे आपके पास दो blocks है जब तक तो इनका temperature बिल्कुल same है और अगर इनका temperature बिल्कुल same है मतलब यह की atmosphere पर पढ़े हुए है इनके अंतर कोई मतलब जैसे कि अगर इसका temperature 2 degree Celsius है और इसका भी 2 degree Celsius और इन दोनों को अगर आप इस तरह से combine करके साथ जोड भी दें तब भी इनका temperature है वो 2 degree Celsius ही रहेगा और जो heat है यानि कि क्यों वो zero होगी चुकि इन दोनों का temperature same है तो इनके दरम्यान कोई भी heat transfer नहीं हुई लेकिन जैसे कोई एक body है जिसका temperature है T1 वो greater than है T2 यानि कि इस वाले atom से हैं इस वाले block से उसका temperature ज्यादा है तो जैसे ही आप इन दोनों को आपस में combine करते हैं तो Q जो है वो transfer होना शुरू हो जाती है T1 से heat 2 की परस्ट यानि के जो Q है वो transfer होना शुरू हो जाती है अब जाहिर से बाते हैं जब दो बोड़िस को आप जाते हैं आपको मालूमें कि जो conductors होती है और different कहां के जो अगरों में जो टेंसलों समाल होती है वो किस तरह से heat up हो जाती है कोई भी conductor हो इस अप्रेशर में है था और इसका temperature का मधास इस temperature के difference के उनके heat जो energy transfer होती है उसे हम heat कहते हैं जो temperature होता है जैसे heat इसे transfer हुई और इसकी energy है वो full down molecule है या full down जो atom है जिसकी energy बिल्कुल ही वीरो थी वो बिल्कुल अपनी जगा पे था जैसे ही इस ज्यादा energy वाली atom इसके साथ collide दिया तो अपनी energy उसे transfer कर दी इस तरह से इस तरह से अपनी energy इससे transfer कर दी इस तरह से energy transfer से transfer होती चलेगी चुके जो atoms है वो random भी move कर रहे होते हैं वो पूरे के पूरे conductor के इंदा movement कर रहे होते हैं इस तरह से stable होते हैं यानि कि इस तरह से stable होते हैं लेकिन अपनी vibration से यानि कि उपर नेचे हर्पर से उनके पास जो भी atom दाएंबा आता है वो अपनी collision के विरस से heat transfer करते चले जाते हैं और इस तरह से यह आगे वाले से collision करेगा अपनी जगा पर stable होते ही वाइबरेट करते हुगे यह energy को transfer कर देते हैं जब energy इस तरह इस तरह इस वले edge कर तूमस की है तो पूरा का पूरा conductor जो है उसका equally energy distribute हो जो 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 है तो इस सारी energy को जी इस पूरे conductor के उपर आगे है यह जो हॉल energy आगे इसके उपर तारी के सारी energy है इस energy को अब हम लोग temperature केंगे यानि के जो heat होती है वो two bodies में temperature के difference के वादा से गई और जो overall इस पूरे body temperature के increase कर गए पूरे body के energy है वो काफ़ी हद तब जादा होगे तो इस पूरे conductor के temperature होगा जो collectively heat होगी उसे हम लोग temperature करते है हम इसी तरह से록़ना सकते है कि heat होती है heat मेई करती है किसी बी चीज़ की energy को कि किसी बी 되지 में किपनी energy है और जो हमाई पर temperature होता है temperature यह मेई करता है कि किसी बी content में यानि किसी बी substance के content में कितनी ज्यादा heat आई यानि कि इस conductor के कि जितने बी content है बिद्यूर्ट की इनर्जी थी इसे हम लोग ने इख्मिट कह दिया तो यह हीट और एनर्जी के बारेमी था अब इस तरह से समझेज़ें इसे कम सब्सक्त मजीद आबे बढ़ाते हुए यूं कट करने दिए कि आपके पास एक कंटेइनर है इस कंटेइनर के अंदर आपने ग जैसे बहुत दद्धा मॉलिक्यूंट है इस तरह से जिस तरीके से यहां पर एक लिड लगा हुए और उस तरीके जरीर आपने इस बीकर के अंदर इस गैस को फिल्ड कर लिया अब कुछ सिस करा का प्रसिडर होता है कि ये वाला कंटेनर जो है बाहर वाली अस्मोस्केर के अंदर जो हमारे रइजक nearby मॉलक्यूल अभब कर लेते हैं यानि कि ये लिग इसके अंदर आती है जैसे ही ही इने मिलेगी तो इनकी लूड़की है यह रेंडमनी मूब करना चुरू हो जाते हैं और वाइब्रेट करते कर इंटी कंडिशन यह ले आ जाती है जिसे कि यहां पर में यह कोड़ भी कर दोना हूं ताकि थाने से समझाय जाते कि इस तरीके से हमारे इस तरह से मूवमेंट शुरू हो जाती है हीट अब्लोब करने के बाद कि यह लिट को जो है गैस के माली की थोड़ा सा उपर उठा जेते हैं अगर हमने इस चुपर कोई भी वेट वगरा नहीं लगा यानिकि एक मूवरबल सिस्टन है और वह इस तरीके से है कि जैसी गैस के माली की थोड़ा सा ज्यादा मतलब तेजी नहीं से वाइबरेट करते हैं नहीं अपनी है और जिट है हमारे और कि तरफ आगया इस तरीके से चैकर में इस कि लिट पर आने यानी कि अजुआ नमारे जुब्लिट की रवत को भी होत्ता है इन्होंने कुछ तो कुछ फासला तैय किया, इन्होंने लिट को मज़ीद ऊपर की तरफ िया इसका मितलब है इन्होंने वर्गटन कीया है, यहां पर वर्गटन कीया गया है अब इस सिचूशन में आप यह देखें कि जैसे ही हीट इने मिली थी तो हीट अब्जॉब करने के बाद यह मलाकी उसने जो फोर्स है फोर्स भी अपट डिरेक्शन में लगाई और अकवर डिरेक्षубли रेक्ष्न में लगाते हमारे लिट को जो है वो उपर की तरफ उधा त्व दिया अप जो कांद लिया गया है सरारांडिंट की सिरफ फीड अब्जोपफ करके इस सिस्टम में किया है हमारे अन्वार्मेंट के यानि करएंगे कि सिस्टम नहीं इस तरह से के निए यह व्कड़एन हुआ है व्कड़न ही हुआ है, यह हमारे माली की कि उसमे पोस है है अप्वार डिरेक्शन में और पोस के साथ थी उन्होंने इस्प्लेसमेन किया और इस्प्लेसमेन जो उन्होंने किया है यह surrounding के ग्लोब प्यूवी energy के तहर किया है तो हम इस इस तरह के कह सकते हैं कि अभी situation में चुप हमारा work done हुआ है ये work done by the system हुआ है यानि कि हमारे system ने work done किया है on its environment यानि कि environment पे environment पे हमारे system ने work done किया है इस situation में हमारा जो displacement है वो भी upward है और हमारी force भी upward है तो मतलब में जो theta है इनके तरम्यान वो 0 है तो इस situation में अगर हमारा work done जो है वो calculate करें तो हमारा work done जो इस तरह से निखलेगा कि हमें मालूम है कि FB force भीचा होता है और इस situation में हमारा theta जो है वो 0 है तो जो force 0 है force 0 है वो maximum होता है यानि के one के equal होता है तो हमारा जो work done है वो positive होगा और FB होगा इसका मतलब है जब भी system work करता है कोई भी आपकर system हो कोई भी container हो कोई भी आपके कोई चीज हो जिसके the gas police लिए है अगर वो system work करता है अपने environment के ओपर उसे हमेशा positive ही लिया जाएगा यह इसे आप इस्टा में भी कमा सकते हैं कि दूसरी option यह भी हो सकती है कि heat given to the system इस situation में heat भी हमने नहीं दी लेकिन सराउंडिंग तिन से कुछनों कुछ heat जो है वो absorb कर यह जब heat भी system को जाए यह system work करें अपने environment पर तो यह दोनों सिच्वेशन जो है वो positive होती है अब अगर हम यह वली condition ले लें यह हम support करने कि हमारे पास यह इस container है दोनों को इस ताती बना लेने जए और इसके इंदर कुछ gas के atoms यह molecule में इस तरीके ते गास के atoms है इस इंदर भी और इसके इंदर भी gas के atoms है यहाँ गास के molecules है अब क्या होता है अब कोई ऐसा सिच्वेशन आजए यानि कि यह वली सिच्वेशन थी हमारे पास यह पास सिच्वेशन है इस तरीके ते और यह गास है मतलब एक बीकर है हमारे तक container है उसके ओपर movable piston लगावर रसके इंदर गैस के कुछ नालिटी उस प्रेज है यह इसके हमारा environment जो है उस प्रेशर अपलाई कर दे इस movable piston से कि यह जो under gas है उसे compress कर दे वोल्यूम कर दे तो इस situation में जो work done होता है वो इस तरीके जो होता है कि जो displacement है वो displacement जो है वो downward हो जोता है हमारा but जो molecules है वो अभी भी इस्टा सो कोशिच कर रहे होता है कि वो upper direction में ही movement होता है तो हमारा जो molecules की force है वो upper direction में आजाती है तो इस तरीके सी जो force है और जो displacement है यह दूम और anti-parallel आजाते हैं तो जिनके तुमने जो angle है वो 180 का आजाता है और जो 180 है अगर हम इसका work done फाइंड आट करें तो work done हमें मालूम है कि fd कोश चीटा की इक्वल होता है इस situation में हमारा जो fd है मतलब कि हमारा कोश कीटा हमारा 1 pt आजाएगा और हमें मालूम है कि जो हमारा कोश 1 kt होता है वो तकरीवन minus 1 के equal आजाता है तो इस situation में हमारा जो work done है वो negative work done हो जाता है यानि कि हम यूँ कह सकती है कि अब की बार जो work done किया गया है यानि कि work done यह हमारा work done किया गया है work done by the environment यानि environment ने pressure to apply किया है gas को compress के लिए तो हम कह सकती है कि work done by the environment on the system इस system is taken यानि कि यह taken as negative इसे हम क्या सकते है कि यह negative होता है जब भी किसी system पर इसका environment work करता है तो उसे हम लोग negative क्याते है या इस situation में यह भी हो सकता है कि जो heat होती है वो heat eject कर जाती है जैसे आपसे compress करते हैं तो compress करने के विज़ा से अगर प्रेशर अप्लाई करते हैं तो जो जो यह तो यह तो आपसे इस तरीक से बिकमा सकते हैं कि किसी इस system से अगर heat eject हो तो वो system कर जो work करना होगा उसे हम लोग negative ले सकते हैं दूसरी बात है कि हमें बॉल्टों में बढ़ा था कि जो work और जो pressure और वाल्यूम का रिलेशनिप दिया है वो हमेशा से inversely relation है यानि कि हम जहां पर pressure को increase करते हैं वह पर हमारा जो volume है वो compressed हो जाता है यानि कि pressure बनाने से हमारा जो volume है वो कम हो जाता है तो pressure और जो volume है इसके दरम्यान जो है inverse relationship पार जाता है और इस situation में जो जब हम लोग heat और temperature के बार में work done करेंगे तो institution में हमारे पस कोई graph इस तरीके से आएगा या कोई graph हो सकता है हमारे पास यह छोड़ सा खालत हो जाए है कोई graph हमारे पस इस तरीके से आता है P और V के दरम्याज इस तरीके से तो हम क्या कहेंगे कि यह जो graph एरिया है इसके अंडर जो भी graph का इलाका है यानि कि यह जो हिस्सा होगा इस line के नीचे इसे यहां से मिलाने के पाद एक graph सब बन जाएगा इस graph के अंडर जो एरिया आता है इससे हम लोग जो है work done कैपलेट कर सकते हैं यानि कि हमें work done पता चल जाया करेगा फिर work done कितना है इस तरीके से पता चल जाया करेगा वह इस तरीके से कि यह लग सपोस के हमारा कंटेनर था और यह हमारा दूसरा कंटेनर था हमने ये कहा कि अगर हम इसके पर ये इसका इतना तरह ये जिसके अंदर जो है गैस के मॉलिक्यू फिल्ड है और जिब हम इसके प्रेशर अप्लाए करते हैं इस तरीके से प्रेशर अप्लाए करें कि इसका जो वॉल्यूम है वो कंप्रस कर जाए या हो सकता है हीट देने के व यह उस एक है किम और में दो रिस क्योंने चाहेंद कि क्योंने खाए़ आप मैं क्यों यह समें खाएव यानी कि São Mehranganम्ञा चे अगभविति कि आप एप आप मोगों हो जर्कल आपसे ऐपकते हैं कि F की जगामें P ले लोगई देल्टः वाजोगगष, निकली हैं, कआहिए गॉC फ्रह नितशने की ढल कमारे एक देशन, की देल्टः वीए हैं. तो इस situation से अगर हमारे पर जाल अभी भी गिवन हो गर आपने पी भी गिवन हो तो हम easily इस system का work done calculate कर सकते हैं जो इसने environment पे किया है या जो environment में कुछ system के उपर work done किया है तो ये कुछ work done के बारे में था कि work done positive कब होता है और negative कब होता है और system किस तरह से work करता है और किस तरह से system environment पे work करता है और heat और temperature में फ़रदी होपसा को काते हैं तो समझा चुका हुआ कि heat और temperature में basically difference क्या है